आप कहते हैं आपका कार्ड बन जाए, आप उर्दू बाज़ार जाएं, आप जितने मर्जी असला लाइसेंस के कार्ड बनवा लें। आपका जो बारह बोर है वो तीस बोर में आपने कन्वर्ट करना है, बत्तीस बोर में कन्वर्ट करना है, या आपने नाइन एम एम में कन्वर्ट करना है। जगाना थी तो आपने बरीटा ले ली। कई लोग कहते हैं कि यार तुम उन्होंने पंजी हज़ार ਫੜਾ, तीस हज़ार ਫੜਾ, मैं तेरा कापी वाला लाइसेंस तैयार करा दे। अब मान लीजिए आप ये सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस पर पूरे उतर भी जाएं, फिर भी आपका लाइसेंस जारी नहीं होगा। अब एक्सेप्शंस क्या हैं कि किन किन लोगों के लाइसेंस बन रहे हैं। सिंपल सी बात है, उन लोगों के लाइसेंस बनेंगे, यानी डिप्टी कमिश्नर असला लाइसेंस जारी ही नहीं कर सकता। अपना मेडिकल सर्टिफिकेट लगा दिया कि दिमागी तौर पर और जिस्मानी तौर पर मैं बिल्कुल तवाना हूं। अब उसके पास तो लाइसेंस के बगैर वाला असला भी मौजूद है, उसने तो उसमें से भी गोली निकाल देनी है। अगर आप जब एप्लीकेशंस आपके प्रूव होती हैं तो असला लाइसेंस आपका बन भी जाता है, but there are hundreds of exceptions.
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान Abid रहमत आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, असला लाइसेंस को लेके काफ़ी लोग सवालात करते हैं। हमने एक वीडियो भी बनाई, काफ़ी वायरल हुई और काफ़ी लोगों ने माशाल्लाह वो वीडियो देखी, लेकिन उसके बावजूद लोगों के सवालात थे कि असला लाइसेंस कैसे बनता है, मुकम्मल प्रोसीजर बताया जाए और ये भी बताया जाए कि मौजूदा हालात में इसका लाइसेंस बनता भी है कि नहीं। हमारे साथ सीनियर वकील मौजूद है मियाँ अब्दुल मतीन शरर साहब, इनसे बात करते हैं और जानते हैं इस हवाले से कि असला लाइसेंस किस तरह बनाया जा सकता है और इसी तरह मौजूदा हालात में ये लाइसेंस बन भी रहा है कि नहीं। आइए मुकम्मल तफसीलात जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर।
शुक्रिया Abid भाई। वो ये है कि जी आप एक फ़ार्म लेंगे होम डिपार्टमेंट का, आपको ये ऑनलाइन भी मुयस्सर आ जाएगा। आप उस फॉर्म को फिल करेंगे, अपना नाम, वल्दियत, शहरियत सब कुछ लिखने के बाद आप एक एप्लीकेशन लिखेंगे होम डिपार्टमेंट को कि मुझे असला चाहिए, क्यों चाहिए, वजह बता देंगे। साथ आप उसके साथ अपनी फ़ोटो कॉपीज़ लगा देंगे, या जिसको हम कहते हैं फ़ोटोज़ कहते हैं, पासपोर्ट साइज़, वो लगा दी। शनाख्ती कार्ड की कॉपी लगा दी कि आप पाकिस्तान के शहरी हैं, राइट हो गया। इसके साथ आपने अपना मेडिकल सर्टिफिकेट लगा दिया कि दिमागी तौर पर और जिस्मानी तौर पर मैं बिल्कुल तवाना हूँ, यानी असले का मैं राइट इस्तेमाल कर सकता हूँ। आपने पुलिस करेक्टर सर्टिफिकेट भी लगा दिया कि जी मेरा कोई थाने कचहरी में कोई ऐसा केस नहीं, वारदात में मैं मुलव्वस नहीं हूँ, चोर डकैत नहीं हूँ, मैं एक शरीफ शहरी हूँ, मैं असले को अच्छे तरीके से इस्तेमाल कर सकता हूँ। So these are the rules and regulations which we see, which we read in the notifications, right. लेकिन जब हम जाते हैं असला ब्रांचों में तो दो चीज़ें मैं आपको वाज़ेह करना चाहूँगा। जब लोग मुझे कॉल करते हैं वो कहते हैं कि सर जी अच्छा होम डिपार्टमेंट में लाइसेंस नहीं बन रहा तो डिप्टी कमिश्नर से बनवा दें। पहली बात तो ये कि सितंबर 2021 से ऑनवर्ड डिप्टी कमिश्नर से ये सारी पावर्स उठाकर दे दी गई हैं होम डिपार्टमेंट को, यानी डिप्टी कमिश्नर असला लाइसेंस जारी ही नहीं कर सकता। सिर्फ दो पावर्स हैं डिप्टी कमिश्नर के पास। अगर लाइसेंस आपका गुम हो गया तो वो रीन्यू कर देगा, आप गुमशुदगी की रिपोर्ट बनाएंगे, रपट जारी करवाएंगे थाने से, एप्लीकेशन मूव करेंगे कि लाइसेंस आपका पहले ही बना हुआ था, लाइसेंस नंबर आपके पास अवेलेबल होगा, वो लाइसेंस का रिकॉर्ड उनके पास पड़ा होगा, वो आपको लाइसेंस रीन्यू दे देंगे।
दूसरे नंबर पे मॉडिफिकेशन, फॉर एग्जांपल आपके पास बारह बोर का लाइसेंस असला था, वो ख़राब हो गया, अब आपको तीस बोर चाहिए या नाइन एम एम चाहिए, तो बोर चेंज की जो मॉडिफिकेशन है वो डिप्टी कमिश्नर के पास पावर है कि आपका जो बारह बोर है वो तीस बोर में आपने कन्वर्ट करना है, बत्तीस बोर में कन्वर्ट करना है, या आपने नाइन एम एम में कन्वर्ट करना है। जगाना थी तो आपने बरीटा ले ली। जब पिस्टल्स आपकी चेंज होती हैं ना, तब वो आप जो एप्लीकेशन देते हैं वो डिप्टी कमिश्नर को देते हैं। So these are the two powers which are available to the deputy commissioner. Deputy commissioner नया लाइसेंस नहीं बना सकता। अब मामला ये है कि कई लोग कहते हैं कि यार तू ਮੈਨੂੰ ਪੰਜੀ ਹਜ਼ਾਰ ਫੜਾ, ਤੀਹ ਹਜ਼ਾਰ ਫੜਾ, मैं तेरा कापी वाला लाइसेंस तैयार करा दूंगा और कापी वाले लाइसेंस की बुनियाद पर आपका हम बाद में कार्ड वाला लाइसेंस बना देंगे। तो ये रूल बना दिया गया, दो हज़ार इक्कीस के अंदर ही नोटिफिकेशन आया था, बल्कि दो हज़ार अठारह से इंप्लीमेंटेड है। इंप्लीमेंटेड फॉर्म में दो हज़ार अठारह से है कि दो हज़ार अठारह से लेकर अब तक नादरा ने कापी वाला लाइसेंस लेकर उसको कार्ड में कन्वर्ट करना बंद कर दिया। जो भी ये काम करवाने की कोशिश करते हैं वो लल्लर फल्लर काम होता है जिसके पीछे बैकग्राउंड पर कोई सॉलिड डाटा अवेलेबल नहीं होता। आप कहते हैं आपका कार्ड बन जाए, आप उर्दू बाज़ार जाएं, आप जितने मर्जी असला लाइसेंस के कार्ड बनवा लें, कार्ड बन सकते हैं ना, आप जितनी मर्जी कापियाँ बनवा लें, जाली फेक किस्म का जो फैक्टिशियस किस्म का काम है वो हर जगह अवेलेबल है। लेकिन एक चीज़ वाज़ेह है कि जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हमें होम डिपार्टमेंट से मिलते हैं वो तो बिल्कुल क्लियर हैं। उनमें एक्सेप्शंस ये हैं कि डिप्टी कमिश्नर के पास जो अथॉरिटीज़ हैं वो ख़त्म हो गई हैं, अब रहेगी पावर्स होम डिपार्टमेंट के पास। लोग कहते हैं कि यार ये मुझसे पचास हज़ार एक लाख पकड़ो, मुझे ना होम डिपार्टमेंट से लाइसेंस जारी करवा दो। बंदा है आम, पहले नंबर पे तो रूल है कि पच्चीस साल से कम उम्र का बंदा लाइसेंस नहीं बना सकता। अब कई बाईस साल के तेईस साल के छोकरे कहते हैं कि जी हमें लाइसेंस जारी करवा दें आप किसी भी तरीके से, बाय हुक और बाय क्रूक, नहीं हो सकता। आपका शनाख्ती कार्ड है, नादरा के पास डाटा अवेलेबल है, वो नादरा नहीं अप्रूव एंड पर करने हैं, आपकी डेट ही बिल्कुल पच्चीस साल पूरी नहीं हो रही, आप क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे। इतने रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं। अब मान लीजिए आप ये सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस पर पूरे उतर भी जाएं, फिर भी आपका लाइसेंस जारी नहीं होगा। क्यों? जब से पाकिस्तान में दहशतगर्दी पैदा हुई, लूट मार जारी हो गई, लोगों ने चोरी डकैतियाँ शुरू कर दी, फिर स्ट्रीट क्राइम बहुत बढ़ गया। अब ये सारा स्ट्रीट क्राइम और ये जितने भी मामलात हैं ये सारे हैंडल होते हैं pistol की बुनियाद पर, वेपन की बुनियाद पर। अब वेपन के जब लाइसेंसेस अन्य वह जारी होंगे ना तो इसमें ग्रोथ आएगी। मामला ये है कि कई लोग कहते हैं, मेरा भी ये मानना है कि जिसने चोरी करनी है ना उसने गैर लाइसेंसी असले से भी कर लेनी है, गैर लाइसेंसी असले से भी चोरी हो जानी है, जिसने डकैती करनी है उसने उससे भी कर लेनी है। लेकिन नुकसान उन लोगों का और है जिनको वाकई वेपन की ज़रूरत है अपने सेल्फ डिफेंस के लिए। फॉर एग्जाम्पल अगर कोई डकैती मेरे साथ करने आया है, अब उसके पास तो लाइसेंस के बगैर वाला असला भी मौजूद है, उसने तो उसमें से भी गोली निकाल देनी है। मेरे पास लाइसेंस वाला भी असला मौजूद नहीं है, गैर लाइसेंसी तो मैं रख ही नहीं सकता, नाके पर रोक के मेरे ऊपर पर्चा काट देंगे। वो तो चोर डकैत है, वो तो पहले ही मूड में है, उसने तो पकड़े नहीं जाना। हम जो शरीफ शहरी हैं, जो अपनी प्रोटेक्शन के लिए जिनको लाइसेंस चाहिए कि जी हम अपना असला अपने साथ कैरी कर सकें, कि कभी कोई हंगामी हालात हों तो हम उसका इस्तेमाल कर सकें, हम उस चीज़ से दूर हैं। ये आ गई एक दूसरी बात। अब एक्सेप्शंस क्या हैं कि किन किन लोगों के लाइसेंस बन रहे हैं। सिंपल सी बात है, उन लोगों के लाइसेंस बनेंगे जिनके बारे एक जनरल पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि यार ये लोग पढ़े लिखे समझदार हैं कि असले का इस्तेमाल भी करेंगे तो जायज़ करेंगे। कई लोगों को इस पर बड़े ऑब्जेक्शंस हैं कि वकला को क्यों लाइसेंस जारी हो रहे हैं। वकला को इसलिए लाइसेंस जारी हो रहे हैं, सत्रह साल उन्होंने तलीम हासिल की है और उनके जो होश हैं उनके जोश पर हावी होते हैं। वो pistol का इस्तेमाल करने से पहले भी दस मरतबा सोचेंगे कि यार मैं अगले बंदे को कानूनी तरीके से जब फंसा सकता हूँ तो मैं pistol का इस्तेमाल क्यों करूँ, राइट। तो असला लाइसेंस जब जारी करने का कह दिया गया तो वहाँ पर वकला को, डॉक्टर्स को, पब्लिक ऑफिशियल्स को या जो स्पोर्ट्स शूटर्स हैं, स्पोर्ट्स शूटर्स वो हैं जिनका काम ही स्पोर्ट्स में शूटिंग करना होता है, उनको असला जारी, लाइसेंस जारी होगा। तरीक़ेकार ये है, एप्लीकेशन लिखें, उसको मूव करवाएं, अपने डिपार्टमेंट से अप्रूवल करवाएं, उसका एक गजट निकलेगा, नोटिफिकेशन हर महीने आएगा असला लाइसेंस ब्रांच में, होम डिपार्टमेंट के अंदर मौजूद है। वहाँ से जाकर आप जब एप्लीकेशंस आपके अप्रूव होती हैं तो असला लाइसेंस आपका बन भी जाता है। But there are hundreds of exceptions. ये वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ ये है उन लोगों को गाइड करना जो उन लोगों के हाथ फंस जाते हैं जो कहते हैं पंजी तीस हज़ार दो कापी वाला लाइसेंस बना देंगे हैं जो बन नहीं सकता, या जो कहते हैं कि आप हमें एक लाख दो हम आपका दूसरा कार्ड वाला लाइसेंस बना देंगे, बनेगा वो भी नहीं। आप जो मर्ज़ी चाहें आप रूल्स को नहीं तोड़ सकते, राइट। ये असले लाइसेंस पर बड़े रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं। आप होम डिपार्टमेंट जाएं, आप किसी भी डिपार्टमेंट में जाएंगे, आप पैसा लगाएंगे वो अगला बंदा कैरी करेगा। आप होम डिपार्टमेंट जाएं वो पैसा भी नहीं पकड़ते। वजह ये उनकी नौकरी को ख़तरा है। नौकरी को इसलिए ख़तरा है कि रूल्स बड़े सख्त हैं। ये सारी चीज़ें हैं जो असला लाइसेंस को लेकर मैं आ, समझता हूँ कि आपके पहले सवाल के जवाब काफ़ी हद तक क्लियर हो गए होंगे।
अच्छा, एक सवाल अहम है कि वालिद के नाम पे असला लाइसेंस जारी हुआ था, बाप मर गया है या कुछ और मामला हुआ है, अब लाइसेंस जो है वो अपना बेटा जो है उसका वो अपने नाम पे करवाना चाहता है, तो उसका क्या प्रोसीजर होगा?
इसमें सिंपल सी एक असूल है कि जो लाइसेंस है वो इनहेरिटेबल नहीं है। मैं आपको कहता हूँ कि आपका एल टी वी लाइसेंस है या आपका स्मॉल व्हीकल्स को चलाने का, लाइट व्हीकल्स को चलाने का लाइसेंस है, मोटरसाइकिल को चलाने का, क्या वो लाइसेंस आपके बेटे को दिया जा सकता है? नहीं दिया जा सकता। आपको गाड़ी चलानी आती है, आपका लाइसेंस तैयार हो गया, क्या वो लाइसेंस आपके बेटे को दिया जा सकता है? नहीं। License is non inheritable, in inheritable property. ये इनहेरिट नहीं हो सकती कि बाप का लाइसेंस था बेटे को मिल गया, नहीं। हाँ, एक कंडीशन है, एक प्रिजम्पशन है और एक एक्सेप्शन है। हर लाइसेंस के अंदर रिटेनर की एक जगह होती है कि मेरे अलावा इस लाइसेंस को और इस असले को कौन संभाल सकता है।
ये पहले से लिखना पड़ता है।
हाँ, जब फॉर्म हम देते हैं ना तो फॉर्म के ऊपर रिटेनर की एक ऑप्शन होती है। आप वहाँ पर रिटेनर की ऑप्शन में अगर बाप अपने बेटे का नाम ऐड करवा देता है कि मेरे अलावा मेरा बेटा Abid या मेरा बेटा मतीन इस लाइसेंस को कैरी कर सकता है, तो वो जो बेटा होगा वो उस लाइसेंस को कैरी कर सकेगा, लेकिन फिर भी लाइसेंस उसके नाम का जारी नहीं है, वो सिर्फ असले को रिटेन कर सकता है। इंपॉर्टेंट बात इसमें यह है कि कई लोग समझते हैं कि अगर उनके पास लाइसेंस आ गया तो उनके पास लाइसेंस इस चीज़ का आ गया कि वो खुले हुआ pistol लेके जा सकते हैं। नहीं, लाइसेंस आया है असले को कैरी करने का, असले की नुमाइश का लाइसेंस नहीं है किसी के पास। असले की नुमाइश पर दूसरे प्रोहिबिटेड लॉज लग जाएंगे, ठीक है। आर्डिनेंस है वेपन लाइसेंस को, वेपन्स को दिखाने के, तो जब आप असले की नुमाइश करेंगे तो वहाँ पर वो इश्यूज आपके ऊपर अटैक करेंगे और आपके ऊपर पर्चा भी कट सकता है। तो यहाँ पर कचहरियों में ढेर पर्चे हैं जहाँ पर असले की नुमाइश की बुनियाद पर पर्चा कट जाता है। ये आपके सवाल का जवाब है।
तो नाज़रीन, यकीनन आपको बहुत सारे सवालात के जवाबात मिल चुके होंगे कि जिसमें अहम चीज़ ये थी कि आजकल ख़ुसूसी 2018 से या 2021 से अब तक के लाइसेंस नहीं जारी किए जा रहे। अगर किए जा रहे हैं कुछ ख़ास लोगों को या ख़ास महकमों को जारी किए जा रहे हैं, जिनमें वकला हैं, डॉक्टर हैं या कोई ऐसे लोग हैं जिनको देख कर वो पता चलता है कि जिनको जारी किया जा सकता है। तो इसी के साथ अपने मेज़बान Abid रहमत को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।